Hello everyone, I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. आप सभी लोगों का स्वागत है GK Ocean YouTube channel पर। देखिए, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हिंदी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है तत्सम और तद्भव शब्द। हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि तत्सम और तद्भव शब्द को हम लोग कैसे पहचानते हैं। ट्रिक भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हिंदी के सेक्शन में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, आपको पता है तत्सम और तद्भव से दो से तीन क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्द के भेद पांच होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर शब्द। ठीक है, हम लोग देखते हैं कि तत्सम शब्द कौन से होते हैं। तत्सम शब्द कौन से होते हैं? तत् प्लस समान, ठीक है, यानी कि संस्कृत के समान। मतलब कि यहाँ पे संस्कृत भाषा के वे शब्द जो बिना किसी परिवर्तन, ठीक है, बिना किसी परिवर्तन के हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त किए जाते हैं, तत्सम शब्द कहलाते हैं। ध्यान से देखिएगा, यानी कि संस्कृत के समान ही, यानी कि जो शब्द संस्कृत के होते हैं वही हमारे तत्सम होते हैं। ठीक है, संस्कृत भाषा के वे शब्द जो बिना किसी परिवर्तन के हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त किए जाते हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है, अक्षर, अक्षत, मित्र, करपट, प्रस्तर इत्यादि। ठीक है, इसके बारे में आपको ट्रिक भी बताऊंगी आगे। नेक्स्ट है तद्भव शब्द। तद्भव शब्द कौन से होते हैं, इसका हम लोग पहले देखते हैं क्या होते हैं। तद प्लस भव, यानी कि तद मतलब उससे, भव मतलब पैदा, यानी कि संस्कृत से पैदा हुए शब्द। देखते हैं क्या है। वे शब्द जो संस्कृत से पैदा हुए हैं और थोड़े से रूप परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं तद्भव शब्द कहलाते हैं। ठीक है, जैसे अटारी, अखत, कपड़ा, पत्थर इत्यादि। देखिए यहाँ पे हम लोग, यहाँ से हम लोग इसका डिफरेंस जान सकते हैं। अक्षत, मित्र का यहाँ पे, अक्षर का यहाँ पे अखत हो गया है, करपट का यहाँ पे कपड़ा हो गया है, प्रस्तर का यहाँ पे पत्थर हो गया है। ठीक है, यहाँ से हम लोग डिफरेंस जान सकते हैं। देखिए इसका पीडीएफ आप Telegram चैनल से जुड़ करके डाउनलोड कर सकते हैं और Telegram चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, ये पेज आप वहाँ से देख सकते हैं। वहाँ से तत्सम और तद्भव शब्दों को पहचानने के कुछ नियम होते हैं, आठ नियम होते हैं। मैं आपको सभी इसी वीडियो में बता देती हूँ। पहला नियम क्या होता है, देखिए पहला नियम होता है छ, त्रिंग, ज्ञा और शा युक्त वाले जो शब्द होते हैं वो हमारे तत्सम होते हैं। इसमें एक और याद कर लीजिए, द्या, ठीक है, जो विद्यालय वाला द्या होता है, अगर वो आपको दिखे तो वो भी जो है हमारा तत्सम शब्द होता है। कौन कौन से हैं? छ, त्रिंग, ज्ञा, श्रा और द्या। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल मैं बताऊंगी आपको। तद्भव होने पर शा का खा हो जाता है, त्रा का ता हो जाता है, ज्ञा का जा हो जाता है, श्रा का सा हो जाता है। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ जैसे कि क्षेत्र का खेत हो गया, नक्षत्र का नखत हो गया, पत्र का पत्ता, ज्ञानवान का जानकार, श्रमिक का सेवक, श्रृंग का सिंह।
यहाँ आपने देखिए जो पहला मैंने बताया था कि छ, त्रिंग या और श्रा वाले सब शब्द तत्सम होते हैं। देखिए यहाँ पे श्रा भी है, त्रा भी है, तो ये तत्सम शब्द है, यह भी हाँ ये भी तत्सम शब्द है, ये भी है। देखिए यहाँ पे आप डायरेक्ट देख भी सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुखी, कुक्षी का कोख हो जाता है, पुत्र का पूत हो जाता है, चैत्र का चैत हो जाता है, चित्रक का चीता, अश्रु का आंसू, ठीक है। यहाँ पे भी कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, मित्र का मीत, अक्षी का आँख, रात्रि का रात, ज्ञानी का जानी और श्रवण का सुनना, ठीक है। यहाँ पे भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आपने पहले और दूसरे नियम में जाना क्या होता है, ठीक है। हम लोग अब थर्ड पे आते हैं, ये भी सिंपल सा होता है। इसमें क्या है कि अनुस्वार यानी कि जो बिंदी तथा वाले शब्द तत्सम होते हैं, जहाँ पे बिंदी दिख गई वो हो जाते हैं तत्सम, और जहाँ चंद्र बिंदी दिख गई वो होते हैं तद्भव, ठीक है। जैसे कि यहाँ देखिए पंच, ये जो है हमारा तत्सम है और इसका पाँच हो जाएगा तद्भव में परिवर्तन, ठीक है। कांच, ये जो है यहाँ पे इसका कांच, अंक, आँख, ठीक है। ध्यान देना है बस, जो बिंदी वाले होते हैं वो तत्सम होंगे और जो चंद्र बिंदी वाले होंगे वो तद्भव होंगे। चौथा नियम क्या कहता है, जो ड़ा युक्त वाले तत्सम होते हैं और इनका तद्भव होने पर ड़ा का ना हो जाता है। पहली बात तो अगर ड़ा होगा तो वो तत्सम होंगे और इनका तद्भव में जब परिवर्तन होगा तो ड़ा की जगह ना हो जाएगा। कैसे, देखिए जैसे यहाँ पे दिया हुआ है कर्ण, ड़ा है तो तत्सम है, इसका कान हो गया। पाषाण का पाहन हो गया, पर्ण का पत्ता या पान हो गया, तर्पण का तर्पण हो गया और चूर्ण का चूरन हो गया, कृष्ण का किसन हो गया, घृणा का घिन हो गया, श्रावण का सावन हो गया। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। देखिए फिफ्थ वाले में क्या बताता है कि या से युक्त वाले शब्द तत्सम होते हैं और या का जब तद्भव में परिवर्तन होता है तो या का क्या हो जाता है, जा हो जाता है। जैसे कि यव का जौ, यौवन का यौवन, जम का जमुना, ठीक है, युगति का जुगति और यहाँ पे यशोदा का जशोदा और यश का जश, ठीक है। सिक्स रूल क्या है कि छठा रूल क्या कहता है कि जो री होता है, रा, री और रा युक्त वाले शब्द तत्सम होते हैं, जबकि तद्भव होने पर इनका लोप हो जाता है, ठीक है। यानी कि रा जो है, इसका आप एग्जाम्पल से समझिए, जैसे कि कर्पूर है तो कपूर, लोप मतलब हट गया, ठीक है। कर्पूर का कपूर, तीर्थ का तीरथ, घृत का घी, पृष्ठ का पीठ, शर्करा का शक्कर, अर्क का आक, ठीक है। और यहाँ पे कर्म का काम, नृत्य का नाच, आश्चर्य का अचरज, गृह का घर, ठीक है। री वाले जो होंगे शब्द वो तत्सम होते हैं और री और रा युक्त वाले तत्सम शब्द होते हैं और इनका तद्भव होने पर या तो इनका लोप हो जाता है या तो रा बन जाता है, ठीक है। या तो लोप हो जाएगा या तो रा हो जाएगा। यहाँ पे लोप हो गया, कर्पूर का कपूर हो गया और यहाँ पे रा हो गया, तीर्थ का तीर्थ हो गया, ठीक है। लोप मतलब हट जाना, जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कर्पूर का कपूर हो गया। सातवां नियम क्या कहता है सातवां नियम में कहता है यदि डा और ढा के नीचे बिंदु नहीं है तो वे तत्सम होते हैं, यदि नीचे बिंदु हो तो वे तद्भव होते हैं, ठीक है। और टा का तद्भव में डा हो जाता है। यहाँ पे दो रूल दे रखा है। पहला क्या है, यदि डा और ढा के नीचे बिंदु नहीं है तो वो तत्सम है। देखिए यहाँ पे घट, यहाँ पे घड़ा हो गया, ठीक है, यहाँ पे नीचे बिंदु है इसलिए क्या है, तद्भव है। करपट का कपड़ा हो गया, देखिए डा पे यहाँ बिंदु है तो वो क्या है, तद्भव है, ठीक है। सिंपल सा है, यदि डा और ढा के नीचे बिंदु नहीं होते हैं तो वो तत्सम होते हैं, और इनके नीचे बिंदु हो तो वे तद्भव होते हैं, और टा का तद्भव में डा हो जाता है, ठीक है। आठवां रूल क्या कहता है, आठवां कहता है यदि आधा तालव्य शाह आधा दंत शाह किसी शब्द के प्रारंभ हो तो वो तत्सम होता है। तद्भव होने पर या तो इनका लोप हो जाता है या तो इनका शाह हो जाता है, ठीक है। जैसे कि श्वसुर का ससुर हो गया, देखिए यदि आधा तालव्य शाह, ठीक है, और आधा दंत शाह हो तो प्रारंभ हो तो वो तत्सम होता है, यानी कि अगर, अगर आपको ऐसा मिल गया तो वो जो हमारा क्या होगा, तत्सम होगा। अगर ऐसा भी मिल गया तो वो भी हमारा तत्सम होगा, ठीक है। और तद्भव होने पे इनका लोप हो जाता है। श्रृंगार का देखिए, श्रृंगार हो गया, आधा शाह मिला था, स्थल ये आधा शाह यहाँ पे इसलिए तत्सम है, इसका थल हो गया, लोप हो गया, हट गया, ठीक है, स्थल का थल हो गया, हट गया। सियाली देखिए आधा शाह था तो ये तत्सम है, इसका जो है साली हो गया, आधा शाह यहाँ पे हट गया, ठीक है, लोप हो गया, ठीक है, या तो शाह का सा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे श्रृंगाल का शियार हो गया, स्वप्न का सपना, सिंपल आधा शाह तत्सम, ये वाला शाह भी तत्सम, ठीक है। तो ये हमारे तत्सम तद्भव के आठ रूल थे, इसी से हमारा तत्सम तद्भव कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इससे हमारे रिलेटेड और भी एग्जाम्पल नेक्स्ट वीडियो में अपलोड होगा। Thank you so much for watching, thank you.